सब्सक्राइब कीजिए savvy share academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
हाँ दोस्तों, आपको जैसे मैंने कल ही कहा था कि मार्केट आज प्रेशर में रहेगा, दबाव में रहेगा, और वही हुआ भी। आज मार्केट पूरा प्रेशर दबाव में था। जैसे वीकली एक्सपायरी मैंने कहा ही था कि आज के दिन वीकली एक्सपायरी रहेगा 11 नवंबर 2021 में, और वही बात हुआ भी आज। और ख़ास रूप में ये ध्यान दीजिए दोस्तों कि सुबह से लेकर दोपहर तक मार्केट नेगेटिव ट्रेंड काफ़ी 600 के ऊपर पॉइंट भी गिरा दिया था। यानी पूरे दिन भर मार्केट में जो भी रहा, जैसा भी चला, कैसे चला, कैसे हुआ, ये आपने भी अगर अगर ध्यान में देखें, ध्यान में लें तो मार्केट कैसे चला आज 500 पॉइंट डाउन, 600 पॉइंट डाउन और उसके ऊपर भी डाउन कर दिया 600, 650 पॉइंट, जिससे कि डर का विषय मार्केट में मंदी वाले लोगों ने ज़्यादा ग्रिप में लेने का प्रयास किए। लेकिन आप ये ऑब्जर्व करिए दोस्तों कि तीन बज के पाँच मिनट के बाद, आज दोपहर के तीन बज के पाँच मिनट के बाद बाइंग फोर्स ऑन हो गया और तीन से सवा तीन के आसपास मार्केट ने अपने आप को रिबाउंड किया, छोटा सा अपना बाइंग फोर्स पॉजिटिव हुआ। तो आप खास रूप से देखिए आज का Sensex देखिए 433 पॉइंट डाउन में क्लोजिंग हुआ है, और उसी तरह से Nifty भी 143.60 में नेगेटिव क्लोजिंग दिया है। लेकिन दोनों को आप ध्यान से अगर गौर करें तो खास रूप से देखिए कि Sensex ने 59,900 का लेवल नहीं तोड़ा, उसी हिसाब से Nifty ने भी 17,850 का लेवल नहीं तोड़ा, यानी क्लोजिंग भी उस लेवल को मेंटेन रखा। इसका अर्थ यह है कि नीचे में अच्छा खासा बाइंग हुआ और खास करके क्वालिटी स्टॉक में, क्वालिटी स्टॉक में अच्छा खासा आज बाइंग हुआ है, ये खास रूप से मैं कह सकता हूं। और इसी हिसाब से जो मार्केट का ट्रेंड पूरे दिन का रहा वो नेगेटिव रहा, नो डाउट अबाउट it, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन जिस हिसाब से क्लोजिंग दिया है ये इस बात का संकेत दे रहा है कि मार्केट फिर से रिबाउंड होगा, यानी ये बाउंस बैक करेगा शेयर्स, यानी total stock market bounce back करना जरूरी है। और कल की तारीख में अगर मार्केट में बुल ने मार्केट को ग्रिप में ले लिया तो कल ही मार्केट पॉजिटिव ट्रेंड में आ जाएगा, क्योंकि जैसे हम कहते हैं ना तेजी वाले और मंदी वाले, आज मंदी वालों का दिन था। और ये तो दोस्तों आप जानते होंगे कि मार्केट में दोनों तरह से लोग पैसा कमाते हैं, एक तेजी वाले लोग जो अच्छे रेट पे खरीदते हैं और पॉजिटिव ट्रेंड में बेचते हैं, और एक मंदी वाले होते हैं जो मार्केट को नेगेटिव करके ही कमाते हैं, जो शॉर्ट सेलर होते हैं। तो शॉर्ट सेलर को कमाई कब होगी? जब मार्केट नीचे गिरेगा। तो ये सब बात विषय मार्केट में चलता रहता है। इससे इन बातों को हमें पॉइंट पे ये ध्यान देना चाहिए कि मार्केट कुल मिला के स्ट्रॉन्ग पॉइंट पर खड़ा है आज भी। तो Sensex देखिए 59,919 का रूप दिखा रहा है और Nifty 17,873 का रूप दिखा रहा है। तो एक लेवल के बाद लास्ट मोमेंट में बाइंग फोर्स आया है। तो इससे ये भी पॉइंट है कि कल अगर मार्केट थोड़ा डाउन भी रहा, बाद में बाउंस बैक करना जरूरी है, क्योंकि मार्केट में बाइंग फोर्स पॉजिटिव ट्रेंड में ऑन है। तो उस हिसाब से कल अगर डल भी रहा मार्केट, यानी लैकलस्टर या थोड़ा सा जैसे हम कहते हैं ना गतिहीन रहा, फ्लैट भी रहा, तो हो सकता है लास्ट मोमेंट में पॉजिटिव बाउंस बैक कर दे। तो मैं यही कहूँगा कि आप पॉजिटिव पॉइंट पर चलिए। जो जहाँ तक मार्केट का पॉइंट है, हमें अपने को स्टेबल रखना है और जो भी शेयर्स हमारे पास है उसे होल्ड करना चाहिए, जो कि आगे चलकर हमें वो पॉजिटिव रिटर्न भी देगा। बस दोस्तों, कल के लिए मेरा यही कहना था Sensex Nifty के बारे में कि अगर फ्लैट भी रहा और गतिहीन भी रहा तो भी बाद में हो सकता है बाउंस बैक करे, या इसी तरह से मार्केट को एक रेंज बाउंड में ही कल के दिन भी चलाया जा सकता है। और बाकी तो मैं पॉजिटिव ट्रेंड ही देख रहा हूँ कुल मिलाकर। बस यही कहूँगा दोस्तों आज के लिए, तो बस यही कहना था। और आपको तो हमारे सारी सर्विसेज के बारे में जानकारी पहले से है ही है, और वीडियो के एंड में या ऑडियो के एंड में आप हमारा सर्विसेज के बारे में ध्यान से पढ़िए और उसके बारे में कोई भी जानकारी आपको प्राप्त करना है आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब से मैं एक वाक्य जरूर कहूँगा कि चलिए मिलते।